अब Micromax In Note 1 की बात करें तो इसके अंदर आपको जो है एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है कि उसके साथ आपको जो है 6.6 इंच की जो है डिस्प्ले देखने को मिलती है कि जो आपको 1080 के जो है रेजोल्यूशन प्रोवाइड करती है। उसके साथ आपको 500 नेट्स पीपीआई देखने को मिल जाते हैं जो इसकी फुल डिस्प्ले ब्राइटनेस आएगी, जिसके कारण मुझे लगता है कि ये आउटडोर में आपको थोड़ी प्रॉब्लम प्रोवाइड कर सकती है। उसी के साथ बात करें तो इस फ़ोन के ऊपर भी माइक्रोमैक्स ने कोई भी जो है प्रोटेक्शन डिस्प्ले पे प्रोवाइड नहीं करी है कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास या किसी भी ब्रांड की जो आपको जो है डिस्प्ले पे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। उसी के साथ इस फ़ोन की परफॉर्मेंस की बात करें तो आपको इस फ़ोन की परफॉर्मेंस में जो है Helio G85 देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा प्रोसेसर रहेगा। आपको हल्की फुल्की गेमिंग भी इस प्रोसेसर के साथ करते हुए मिल सकते हैं। मगर इस फ़ोन की खामी ये कि ये smartphone आपको यूएफएस स्टोरेज के साथ देखने को नहीं मिलता, ये आपको ई एम एम सी के साथ देखने को मिल जाता है। और इस फ़ोन के अंदर आपको जो है फुल Android 10 एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। उसके साथ आपको फोर जी बी और सिक्सटी फोर जी बी का जो है वेरिएंट देखने को मिलेगा इस फ़ोन के अंदर। और इसके अंदर भी आपको जो है टू इयर्स के एंड्रॉयड अपडेट और थ्री इयर्स के जो है सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिलेंगे माइक्रोमैक्स की तरफ से, उनकी गारंटी है। कैमरे के अंदर आपको माइक्रोमैक्स ने जो है रियर साइड में आपको काफ़ी अच्छा जो है कैमरा प्रोवाइड किया है। 48 मेगापिक्सल का लेंस आपको प्रोवाइड किया है माइक्रोमैक्स ने। उसके साथ आपको 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस प्रोवाइड किया है, जो आपको डेली यूजेस में काफ़ी अच्छी पिक्चर्स ये दोनों जो है लेंस प्रोवाइड कर सकते हैं। मगर 5 मेगापिक्सल का जो है अल्ट्रा वाइड लेंस जो है कुछ ज़्यादा अच्छी आपको क्वालिटी की पिक्चर जो है प्रोवाइड नहीं कर पाएगा, मगर जो है माइक्रोमैक्स ने 5 मेगापिक्सल का ही जो है प्रोवाइड किया है अल्ट्रा वाइड लेंस। उसी के साथ सेल्फी में आपको जो है इस फ़ोन के अंदर 16 मेगापिक्सल की सेल्फी भी देखने को मिल जाती है, जो वाइल्ड सेल्फी है, जो मैं जो हूँ माइक्रोमैक्स के In 1B के अंदर भी चाहता था। और माइक्रोमैक्स ने इस फ़ोन के अंदर आपको रियर साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर भी प्रोवाइड किया है, जिसमें आपको डेली टू यूज़ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली हैगी इस smartphone के अंदर। बैटरी की बात करें तो इस फ़ोन के अंदर भी आपको टाइप सी पोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा माइक्रोमैक्स ने। उसके साथ आपको जो है 5000 एम एच की बैटरी भी देखने को मिलती है कि उसमें आपको जो है 18 वाट की fast charging भी प्रोवाइड करी है और इन द बॉक्स आपको 18 वाट का चार्जर भी माइक्रोमैक्स ने प्रोवाइड किया है। तो अब इस फ़ोन के अंदर आपको जो है खामी कहाँ पे मिलती है? Micromax In Note 1 की बात करें तो इस फ़ोन के अंदर खामी क्या देखने को मिलती है कि इस चीज़ की बात करें तो इस फ़ोन के अंदर आपको कोई भी साइड फ्रेम एल्युमिनियम के नहीं देखने को मिलते हैं, जिससे ये smartphone बिल्ड में थोड़ा वीक होता है। उसके साथ आपको डिस्प्ले पे भी कोई भी कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास टाइप की प्रोटेक्शन नहीं देखने को मिलती है कि इसकी डिस्प्ले पे जहाँ पे ये ड्यूरेबिलिटी में वीक हो जाता है। उसके बाद आपको इसकी डिस्प्ले एमुलेट नहीं एलसीडी देखने को मिलती है कि जहाँ पे एक इंडियन smartphone ब्रांड से हम लोग जो है चाहते हैं वो फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास जो है अगर प्रोडक्ट लॉन्च करे तो उसमें एमुलेट डिस्प्ले प्रोवाइड करे, भले ही वो जो है सिक्सटी हर्ट्ज़ की ही हो। के साथ आपको इस फ़ोन के स्टोरेज में वीकनेस देखने को मिलती है। इस फ़ोन के स्टोरेज में आपको जो है U F S का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है, आपको देखने को मिलती है कि ई एम एम सी की सपोर्ट, जिसके कारण जो ये smartphone थोड़े टाइम के बाद आपको लैग और शटर फील कराते हुए मिल सकता है यूज़र एक्सपीरियंस के अंदर। बाकी आपको इस smartphone के अंदर काफ़ी अच्छी जो है फीचर्स और जो है हार्डवेयर प्रोवाइड किया है माइक्रोमैक्स ने। और मैं भी चाहता हूँ कि एक इंडियन smartphone ब्रांड का जो हूँ smartphone यूज़ करूँ और दूसरों से भी मैं प्रेफर करूँ कि जो इंडियन ब्रांड का smartphone बाय करें। मगर जो हूँ ये नहीं है कि दूसरों की तरीके मैं जो हूँ सिर्फ इन फ़ोनों की अच्छाइयाँ बताऊँ और जहाँ पे जो हूँ वीक हो रहे हैं हम लोग इंडियन smartphone ब्रांड, वहाँ पे हम लोग बात ना करें। तो इन स्मार्टफ़ोनों की मैंने वीकनेस बता दी है जहाँ पे ये smartphone ब्रांड वीक होता जा रहा है दूसरे स्मार्टफ़ोनों से। मगर जो हूँ इन फ़ोनों को हम लोग बाय करके स्मार्ट माइक्रोमैक्स की सपोर्ट कर सकते हैं और उसके कारण जो है माइक्रोमैक्स अपने आगे के स्मार्टफ़ोनों को जो है काफ़ी अच्छे तरीके से बिल्ड कर सकता है जिन चीज़ों में ये smartphone जो है अभी वीक होते जा रहे हैं। अब माइक्रोमैक्स ने इंडियन मार्केट के अंदर दोबारा कमबैक कर ही लिया है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं दूसरे यूट्यूबर्स की तरीके से अच्छा ही अच्छा ही बताऊँ और उसके अलावा जो हूँ इन फ़ोनों की जो थोड़ी सी वीकनेस है उस बारे में मैं किसी को ना बताऊँ। मैं चाहता हूँ कि जो वीकनेस है कि उसकी भी बात करें, क्योंकि इसके कारण जो है हम ही लोगों का फ़ायदा होगा और हमारे जो एक इंडियन ब्रांड हैगा वो जो है अगर इन वीकनेस पे काम करेगा तो उसके कारण जो है हम लोगों को एक एक इंडियन ब्रांड की तरफ से हैवी कॉम्पिटिटर मिलेगा जो चाइनीज़ ब्रांड को जो है मात दे सकता है एक smartphone इंडियन मार्केट के अंदर। चलिए देखते हैं माइक्रोमैक्स फ्यूचर में और कितने अच्छे smartphone लॉन्च करता हैगा और अच्छे होंगे तो मैं उनकी ज़रूर तारीफ़ करूंगा। ये smartphone भी काफ़ी अच्छे तरीके से माइक्रोमैक्स ने एक इंडियन मार्केट के लिए लॉन्च किए होंगे। तो उनका ये अभी स्टार्टअप आएगा दोबारा से, तो जो है इन स्मार्टफ़ोनों को हम लोग एक्सेप्ट कर सकते हैंगे माइक्रोमैक्स को सपोर्ट करने के लिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। बाय।